साथियों, जब से तीन कृषि कानून केंद्र सरकार ने पास किया है, उसके बाद से लगातार किसानों का आंदोलन दिल्ली के बॉर्डर पर चल रहा है। कई महीने से आंदोलन दिल्ली के बॉर्डर पर चल रहा है और कई बार किसानों के द्वारा भारत बंद भी तीन कृषि कानूनों के विरोध में किया जा चुका है। कल लखीमपुर खीरी में एक हृदय विदारक घटना हुई, जब उत्तर प्रदेश के डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का दौरा लखीमपुर खीरी जनपद में था। उस दौरान तमाम किसान शांतिपूर्वक तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे थे और काले झंडे दिखाने की कोशिश कर रहे थे। तो उस दौरान केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे आशीष मिश्रा के द्वारा किसानों के ऊपर गाड़ी चढ़ा चढ़ा करके उनको कुचला गया। ऐसी एक घटना सामने आई है जो कि बहुत ही ज़्यादा हृदय विदारक घटना है और दिल को दहला देने वाली घटना है। अभी तक आज़ाद भारत में आंदोलन को कुचलने के लिए इस तरीके का कोई प्रयास हुआ हो, गाड़ी चढ़ा करके किसानों की या प्रदर्शनकारियों की हत्या की गई हो, ऐसी घटना आज़ाद भारत में पहली बार देखने और सुनने में आई है। तो इसलिए RashtiyaPichhadaVargMorcha की तरफ से हम इस हृदय विदारक घटना की निंदा करते हैं। उत्तर प्रदेश में जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है और जब से योगी आदित्यनाथ जी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं, लगातार पिछड़े वर्गों की हत्याएं हो रही है, लगातार शेड्यूल कास्ट के ऊपर अन्याय अत्याचार हो रहा है, लगातार पुलिस के द्वारा पिछड़े वर्गों के फर्जी एनकाउंटर किए जा रहे हैं और जो उच्च जाति के दबंग लोग हैं उनके द्वारा लगातार पिछड़े वर्ग, शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और माइनॉरिटीज के ऊपर अन्याय अत्याचार किए जा रहे हैं, उनकी हत्याएं की जा रही है, उनके घरों पे कब्जा किया जा रहा है। ऐसे सैकड़ों और हजारों उदाहरण उत्तर प्रदेश में जब से भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है मौजूद हैं कि लगातार जो कानून व्यवस्था है, जो कानून का राज है उत्तर प्रदेश में, वो कानून का राज खत्म हो चुका है। प्रदर्शनकारियों को दबाने के लिए जो तमाम प्रकार के लोकतांत्रिक तरीके से प्रदर्शन हो रहे हैं, उसको दबाने के लिए प्रदर्शनकारियों के ऊपर टांडा जैसे, पोटा जैसे, यूएपीए जैसे तमाम प्रकार के कानून सरकार के द्वारा तमाम प्रकार के की धाराएं लगा करके, तमाम प्रकार के कानून लगा करके सरकार के द्वारा प्रदर्शनकारियों को, आंदोलनकारियों को दबाने की और जनता की आवाज़ को दबाने की कोशिश की जा रही है और अब व्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार को समाप्त करने की कोशिश की जा रही है। तो इस प्रकार की जो तमाम घटनाएं पूरे उत्तर प्रदेश में हो रही हैं और जिससे इस बात को साबित किया जा सकता है कि उत्तर प्रदेश में कानून का राज खत्म हो गया है और जंगल राज लागू हो गया है। तो इसलिए ये जंगल राज को ख़त्म करना जरूरी है और कानून का राज लाना जरूरी है।
इसलिए हम RashtiyaPichhadaVargMorcha की तरफ से महामहिम राष्ट्रपति महोदय को ये लेटर भेज रहे हैं और महामहिम राष्ट्रपति महोदय को ये लेटर भेज करके हम उनसे मांग करना चाहते हैं कि उत्तर प्रदेश में शांति व्यवस्था को स्थापित करने के लिए उत्तर प्रदेश में जो तमाम मामले हो रहे हैं, चाहे वो फर्जी एनकाउंटरों का मामला हो, चाहे वो हत्याओं का मामला हो, या महिलाओं के ऊपर अन्याय अत्याचार का मामला हो, या प्रदर्शनकारियों को फर्जी मुकदमे में फंसाने का मामला हो, या अभी जो हद ही पार हो गई कि गाड़ी से कुचलकर प्रदर्शनकारियों को मारा गया, ये जो तमाम मामले हैं, इन तमाम मामलों को ध्यान में रखते हुए उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था को बहाल करने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार को बर्खास्त किया जाए और उत्तर प्रदेश में राष्ट्रपति शासन लागू किया जाए। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे के ऊपर इतना गंभीर आरोप है, इसलिए केंद्रीय गृह राज्य मंत्री को मंत्री पद से बर्खास्त किया जाए और उनके जो बेटे हैं उन आशीष कुमार मिश्रा, उनके ऊपर तत्काल प्रभाव से एफआईआर दर्ज करते हुए उन्हें पुलिस रिमांड पर लिया जाए। इसके अलावा Lakhimpur खीरी की घटना की जांच सुप्रीम कोर्ट के सिटिंग जज से कराई जाए और दोषियों को फांसी की सजा दिया जाए। पीड़ित परिवार के लोगों को सुरक्षा पर्याप्त प्रदान किया जाए। पीड़ित परिवार को सम्मानित जीवन यापन हेतु राज्य सरकार में एक सदस्य को नौकरी और कम से कम पाँच कर, पाँच पाँच करोड़ रुपए की आर्थिक मदद भी दिया जाए। ये उपरोक्त ये तमाम मांगों को लेकर के हम RashtiyaPichhadaVargMorcha के माध्यम से महामहिम राष्ट्रपति महोदय को ये पत्र भेज रहे हैं और इसी के साथ ही साथ आज उत्तर प्रदेश के सभी 75 जिलों में दोपहर 3 बजे से RashtiyaPichhadaVargMorcha, राष्ट्रीय किसान मोर्चा, बहुजन क्रांति मोर्चा और बहुजन मुक्ति पार्टी के द्वारा संयुक्त रूप से पूरे उत्तर प्रदेश के 75 जिलों से महामहिम राष्ट्रपति महोदय को हमारे कार्यकर्ताओं के द्वारा ये ज्ञापन प्रेषित किया जाएगा कि उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था के राज को स्थापित करने के लिए उत्तर प्रदेश की सरकार को बर्खास्त किया जाए और ये जो तमाम मांगे हैं इन मांगों को माना जाए। और इसी के साथ अगर ये मांगे मानी नहीं जाती हैं तो आने वाले समय में RashtiyaPichhadaVargMorcha और तमाम सारे संगठन के लोग मिलकर के इसके लिए आगे बड़ा आंदोलन करने का काम करेंगे। धन्यवाद।